भारत के पी-म नरेंदर मोदी ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि भारत की विदेशनीती बिना किशी दबाब के काम करती है भारते समय का नुसार रात दस बजे के आसपास भारते परदान मंतरी मोदी ने जिस राष्ट पर मुख से पोने गंटे तक मुलाकात की उसका नाम है हसन रुहनी परदान मंतरी मोदी और इरानी राष्ट पती हसन रुहनी की मुलाकात को बेहत एहम माना जा रहा है इस मुलकात से भारत ने दुनिया को इस पर संदेश दिया है कि इरान आज भी उसका मित्र है वे किसी भी हाल में इरान को नहीं छोड़ सकता है गोर तलब है कि न्यू योर्क में मौजूद दुनिया के निता इरान से बचते वे नजर आ रहे हैं हसन रुआनी के साथ किसी भी देश के साथ अब तक कोई खास मुलकात नहीं हो पाई है लेकिन भारत ने अपने इस पुराने मित्र को गले लगाया है कमाल की बात यह है कि इरान का पडोशी होने के बावजूद पाकिस्तान भी इरान से कनिक काट रहा है दोनों नेताओ की मुलकात को लेकर काफी परतिक्सा की जा रही थी क्योंकि यह बैठक तेरान के परमानुकार्यकर्म को लेकर इरान और अमरीका के बीच तनाव की प्रश्ट भूमी में हुई है अमरीका द्वारा इरान पर लगाएगे परतिबंद के बीच पी-म मोदी और रुहानी की मुलकात बेहत एहम है दोनों नेताओ की जून में किर्गिस्तान के बिसकेक में आयुद संगाई सायोग संगठन सिकरसमेलन के मोके पर भी मुलकात नहीं हो सकी थी भारत दुनिया का तीसरा बड़ा तेल उपभोगता है और वे अपनी तेल जरूरतों का करीब 80% आयात से पूरा करता है अभी तक इराक और सुझी अरब के बाद इरान हमारा तीसरा सबसे बड़ा आपूरती करता था परधानमंत्री मोदी ने इरान और पश्चिम एशिया के साथ भारत के सम्वदों को विस्तार देने के लिए मई 2016 में तेरान का दोरा किया था यात्रा के दोरान भारत और इरान ने करीब एक दरजन समझोतों पर हस्ताकसर किये थे उनमें रननीतिक चाबार बंदरगा के विकास से जुड़ा समझोता भी सामिल था बाद में भारत, इरान और अफगानिस्तान ने बंदरगा के जरिये माल परिवयन के लिए एक त्रिपिक्षय समझोते पर हस्ताकसर किये थे फरवरी 2018 में रुवानी ने भारत का दोरा किया था वे पिछले एक दसक में भारत आने वाले पहले इरानी राष्ट पती थी उनकी यात्रा के दोरान दोरों पक्सों ने एक दरजन समझोते पर हस्ताकसर किये थी भारत और इरान के नेताओं की इस मुलकात से अमरीका समेथ अन्य देशों को सापसंदेश दिया गया है कि भारत किसी भी दबाब में अपनी सुतंतर्वी देश निती से नहीं डिगेगा आसा है दोस्तों वीडियो पसनाया होगा आपसे सिगर बेठ होगी तब तक के लिए अनुवति दीजे जै जवान जै किसान जै हिंद वन नात्रव